हलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तो इनसान होई जानवर इन दोनों को जीवन में एक दूसरे के मदद की आवश्यक्ता पढ़ती रहती है आपने अकसर वीडियो में देखा होगा कि जानवर इनसान की जान बचाते नजर आते हैं लेकिन आज ये वीडियो आपके लिए थोड़ा ज्यादा खास होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में आप देखेंगे कि जानवर ने कैसे इनसानों से मदद मागी और इनसानों ने कैसे उनकी मदद की तो बगएर वक्त गवाई चलिए नजर डालते हैं आज के इस वीडियो पर दोस्तों जरा इस वीडियो को देखी इसमें एक कुत्ते का बच्चा जोर जोर से चिलाता हुआ नजर आ रहा है आपको बता दूँ कि इस कुत्ते की रस्ती इस पेड़ में फंस जाती है जिसके बाद वो इनसानों को अपनी मदद के लिए जोर जोर से बुलाता हुआ नजर आता है इस कुत्ते के बच्चे की किसमत अच्छे थी कि एक व्यक्ती की नजर उस पर पढ़ गई वे उसे बुरी हालात में देख उसे डॉक्टर के पास ले जाते हैं और ये देखिए दोस्तों साउत अफरीका के जंगल में जब जिराफ के जुन्ड में एक जिराफ के गली में टायर फसा हुआ देखा गया तो उसे जिस तरह जंगल की रेस्क्यू टीम ने उस टायर को निकाला तो बहुत ही शानदार रेस्क्यू था दोस्तों आपने कभी बिल्ली को देखा है इंसानों से मदद बांगते हुए यदि नहीं तो इस वीडियो में आप कुछ ऐसा ही देखने वाले हैं जी हाँ दोस्तों जरा देखिए ये बिल्ली कैसे अपनी आवास में इंसानों से मदद बांग रही है और तभी एक वेक्ति की नजर उस बिल्ली पर फढ़ती है और वो अपनी रसी की मदद से इस बिल्ली की जान भी बचा लेते हैं वैसे बिल्ली बेचारी इतने मासूमियत स मदद मांग रही थी कि इसकी मदद कोई भी करने को तैयार हो जाता दोस्तों जरा इस वीडियो में आप देख सकते हैं एक कुट्टा दोड़ता हुआ एक वेक्ति के पास मदद बांगने के लिए आता है हुआ यूँ कि एक कुट्टे के तीन बच्चे है जो इस पाइप मे भादे हैं वैसे इंसान और जानवर के बीच ऐसा प्यार काफी कम देखने को मिलता है दोस्तों हम इंसानों को अपनी सेहत से जुड़ी कोई भी समस्या होती है तो हम बिना देर लगाए डॉक्टर के पास अपना इलाज करवाने के लिए पहुँच जाते हैं लेकिन क्या आ लेटे वेक्ति की नजर उस पर पढ़ती है और वो कुछ एक्सपर्ट की सहायता से हाथी का इलाज करके उसे फिर से जंगल में छोड़ाते हैं दोस्तों ये वीडियो भारत का है जिसमें किंग कोब्रा रेस्क्यू किया जा रहा है आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि य जो कि बार-बार उड़ने की कोशिश कर रही है लेकिन उड़ नहीं पाती तभी एक वेक्ति ने इस चिडिया के पंक को हाथों से सहलाया और फिर चिडिया आसमान में उड़ने लगती है दोस्तों अब हम आपको अपने इस फुटेज में एक ऐसे हाथी को दिखाते हैं जो जो अपने बच्चे की जान बचाने के लिए रोते-रोते हल्प मांगता है दोस्तों हुआ यूँकि इस हाथी का बच्चा एक गड़े में गित जाता है जिसके बाद से ये हाथी जोर्जो से चिलाते हुए लोगों से हल्प मांगता है और हाला कि मौके पर एक्सपर्ट टी आप इस वीडियो में देख सकते हैं जी हाँ दोस्तों सरा पानी में तैर रहे इस कच्चुए को देखिए जो काफी परिशान नजर आ रहा है आपको बता दू कि इस कच्चुए की परिशानी इसके पीट पर एक पत्थर की वज़े से हो रही है तब ही इस कच्च्च्वे क जहां पर दो बच्चे नजर आ रहे हैं जिनके हाथों में पानी की बॉटल है और ये गिलहरी उन से पानी मांगते हुए नजर आ रही है वैसे मैंने आज से पहले कभी ऐसा नहीं देखा कि गिलहरी बिलकुल इंसानों की तरह ही पानी मांग रही हो हाला कि बच्चे इस गिलह के फेस से निकाल दिया गया दोस्तों ये वीडियो फुटेज एक जंगल का है जहां पर एक घोड़ा बुरी हालत में तारों के बीच में फस जाता है गनीमत रही कि इस घोड़े पर लोगों की नजर पड़ती है वे तारों को काट कर इस घोड़े की मदद करते हैं साथ ही इस वीडियो में घोड़े को खड़ा करने में भी सहाथा करते नजर आ रहे हैं जनवरी 2013 की ये वीडियो जिसमें एक गोता खोर समुदर में एक डॉल्फिन को बेचैनी और तकलीफ में देखता है और उसके बाद उस डॉल्फिन के फिन में फंसा हुआ एक हुख देखता है और वो एक कटर की मदद से उस हुख को बहुत ध्यान पूरोट निकाल देता है और करीब पाँच साल बाद जब वो गोता खोर फिर उसी डॉल्फिन से मिलता है तो वो उसे वो उस हुक को निकालने वाला दिन याद दिलाने की कोशिश करता है दोस्तो ज़रा इस वेक्ति को देखिए जो अपनी जान की परवाह किये बगार इस डॉल्फिन की सहायथा करता हुआ नजर आ रहा है दोस्तो ये वीडियो भारत का है जिसमें इस लेपर्ड को जब प्यास लगी तो वो पानी पीने के लिए जिस घड़े में अपना सिर घुसाया उसका सिर उस घड़े में ही भसका रह गया जिसके बाद वो लेपर्ड यहां वहां भटकता रहा और वहां के लोगों ने रेस्क् चील दिखाई दे रही है जिसने साप को काफी कसका जकड़ा रखा है लेकिन एक व्यक्ति ने साप की मदद किया और उसे चील से बचा लिया वैसे काफी कम लोग ऐसे होते हैं जो ऐसी खतरनाक सिती में मदद करने का जजबा रखते हैं और ये देखिए दोस्तो जब जोर जोर से चिलाता हुआ रखा रहा है दरसल ये भालू तारों के बीच काफी बुरी तरह से फंस जाता है और उसकी आवाज सुनकर एक व्यक्ति उसकी मदद करने के लिए आ जाते हैं तो तो ये वीडियो आपको काफी हैरान कर देने वाला है जी हाँ दोस्तो इस वीडि जो कि एंट्री से कम नहीं था और जब एक डैम में कुट्ता फस गया और डर के कारण यहां वहां नहीं जा सका तो एक भले इंसान ने वहां जाकर और अपनी जान को दाओं में लगा कर उस कुट्ते की मदद की और फिर कुछ लोगों ने मिलकर उस कुट्ते को रसी में बा जो साप को पानी बिला दें यह सुनकर आपको थोड़ा आजीब लग रहा होगा लेकिन इस वीडियो में कुछ ऐसा ही हुआ है जी हां दोस्तो जरा देखिये कैसे यह वैक्ति बिना डरें इस खतरनाक साप को पानी बिला रहा है वा भाही वाह इस वैक्ति की तारीफ करनी बनती है दोस्तो इस वीडियो में आपको बत्तक और उसके कुछ बच्चे दिखाई दे रहे होंगे लेकिन थोड़ी दिर बाद इस बत्तक के सभी बच्चे गड़े में गिर जाते हैं लेकिन टेंशन लेने की कोई आविश रखता नहीं है क्योंकि एक व्यक्ति इन सारे ब बदद बांगना शुरू कर दिया ये सुनकर आपको यकीन नहीं हो रहा होगा लेकिन इस वीडियो में कुछ ऐसा ही नजर आने वाला है जी हाँ दोस्तो दर देखिए कोवा कैसे इनसानों को बोतल दिखागर पानी मांग रहा है हाला कि वहां पर मौजूद लोगों को समझ करने के साथ ही साथ आप अपने दोस्तों के साथ इसे शेर करना हरकेस न बोले शुक्रिया दोस्तों मिलता हूं आपसे बहुत जल देखा और वीडियो के साथ